यदि किसी को कवज रहती है और बवासीर की समझ्या है वो बहुत सारी द्वाईयों को ले ले करके प्रेशान हो चुका है बवासीर का ओप्रेशन भी करवा चुका है उससे उसको कोई फाइदा नहीं होता है तो वो अपने घर पर दो-चार पेड़े पेड़ जो है ऐलोदेर अगर लगा लेगा थोड़े दिन बाद उनकी ग्रोथ होगी और जब अच्छी सी ग्रोथ हो जाए तो हर रोज लगभग 50 ग्राम की मात्रा में सूबह खाली पेट या फिर श्याम को सोटेट है सबसे अच्छा रहेगा सूबह खाली पेट लगभग 50 ग्राम एलोवे रहो उसको जो है थोड़ा सा उपर से हरे हरे रंका जो उसका पार्ट होता है जो छान होती है उसकी उसको काट लो और उसको काट करके जो है थोड़ा पूट लो अब अपनी आवशकता अनुसार यदि उसके अंदर मीठा मिला सकते हो और यदि डायविटीज है तो मीठा मत मिलाना और उसके अंदर थोड़ा सा पानी मिला करके जो हो उसको पी जाओ थोड़ा खोट करके इस से आपको दो फायदे होगे पहला फायदा होगा यदि आपके शरीर में जो मल जमा हुआ है आपकी बड़ी आंत में जो मल है उस मल को खुर्च-खुर्च के ये बाहर निकाल देगा और किसी प्रकार की हाने नहीं होगी जैसे आयरुवेद के टोरिक है त्रीफला त्रीफला को यदि आप पानी के साथ लंबे समय तक लोगे या पेट सभा लोगे या कोई और प्रोड़क्ट लोगे आयरुवेद का हो या ऐलोपेथी का हो उसके नुक्षान देखने को मिल जाते हैं कभी कबार लेकिन त्रीफला में यह थी थोड़ा सा कैस्टरोयल रंडी का तेल या फिर घीम लागर के लिए जो फिर उसका कोई विजुस्प्रेडाम नहीं होता तो इसके अलोवेरा के प्रयोग से आपकी आउन्तों में सूखापन नहीं आएगा रूखापन नहीं आएगा क्योंकि यह रेचक नहीं है और आपकों की कमचोरी नहीं आई यह और आपका पेट बड़ी आसानी से साथ होगा यह डायवेटीज के रोगियों के लिए बड़ी चमतकारी रोगा है जो diabetes के रोगी है जिनको गवज रहती है या बावासिर के ऐसे रोगी है जिनोंने operation करवाया था और operation करवाने के बाद पूराय जो है डाइबे रिसकी बावासिर की वापसी हो गए है तो वो लोग भी इसका लाव ले सकते हैं बड़ा समझकारी और परभाव साली जो है इसका लाव है बाजार में जाबान से आने वाली कमपनियां या फिर फ्रांस, इटली, अमेरिका, चाइना इन देशों की कुछ हर्बल नाम से प्रोड़क्ट आते हैं और वो ऐलोवेरा का चूस जो हलगबख 5500 रुपए का एक किलो बेश रहे हैं और लोग उसका परियोग कर रहे हैं और उसका परियोग करके उनको बड़ा लाब हो रहा है शारिरीक लाब धंकितो हानिव हो रही है उनकी खुदकी भी और अपने तेश की भी तो वही ऐलोवेरा जो आप जापान का, फ्रांस का, अमेरिका का, जर्मनी का, चाइना का लेते हो वो ऐलोवेरा आपके घर के आंगन में हो सकता है, आपके खेत में हो सकता है, आपकी वित्वारी में हो सकता है गमले में हो सकता है, आपकी छट पर हो सकता है मन्देर पर आप एक गमला रखके उसमें भी तयार कर सकते हो तो क्यों इतने महें प्रोड़क्ट लेते हो और क्यों अपने देश को आर्थिक रूप से कमजोर कर रहे हो क्यों भी देशों को मदबूत कर रहे हो तो ऐलो वेरा का यह प्रयोग आप ज़रूर करिए बड़ा ही चमधकारी प्रभावसारी ये प्रयोग हैं बहुत सारे लोग हैं जिनके घर पर आलोवेरा हैं individually he प्रयोग करना चाहिए आप प्रयोग कर दो परदाई प्रयोग करिए बड़ा चमधकारी लाव है 2023 अलोविरा के और भी बहुत सारे फायदे हैं उन सब फायदों को हम आपके साथ साजह करते रहेंगे और आप इस चैनल पर यदि नए हैं तो सिस्क्राइब कर दे और बैला एक अदब आ ले ताकि आगे आने वाले समय में हम जो भी कोई जानकारी आपके साथ साजह करें उसकी जानकारी आपको हटाक से मिल सकें नमस्कार बंदे मातरम जैसी आरा